नमस्कार, मैं हूं पूजा चौधरी और आप देख रहे हैं HM news. Madhya Pradesh में एक जिला अस्पताल में इंसानियत को शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां एक महिला की इलाज के दौरान मौत हो जाने के बाद उसके परिजनों को शव वाहन तक उपलब्ध नहीं कराया गया। ऐसे में बेबस होकर मृतका का भाई शव को ठेले पर रखकर 12 किलोमीटर खींचकर एक नदी किनारे ले गया। इतना ही नहीं, मजबूर परिवार के पास इतने भी पैसे नहीं थे कि वो मृतक के लिए एक कफन का कपड़ा खरीद सके। आखिर में बेबस होकर भाई ने बहन के शव को नदी में प्रवाहित कर दिया। दरअसल ये घटना सीधी जिले के सरकारी अस्पताल की है, जहां पिछले कुछ दिनों से एक आदिवासी महिला भर्ती थी। मृतक के भाई ने अस्पताल प्रबंधन और नगर पालिका से शव वाहन की मांग की, लेकिन वाहन नहीं मिला। इसके बाद वह मजबूर होकर शव को ठेले पर लेकर निकल पड़ा। पीड़ित युवक राम अवतार कोल ने बताया कि मेरी बहन राधा कोल को बीमारी के चलते जिला चिकित्सालय में भर्ती कराया था, जहां इलाज के दौरान रविवार को उसकी मौत हो गई। मैं अस्पताल में शव को घर तक ले जाने के लिए डॉक्टरों के सामने गिड़गिड़ाता रहा, लेकिन किसी ने मेरी एक नहीं सुनी। मैं मजदूरी करके अपने परिवार का पेट पालता हूं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से कोई काम नहीं मिला, इसलिए इतने पैसे भी नहीं थे कि बहन का अंतिम संस्कार कर सकूं। इसलिए मैंने उसके शव को नदी में बहा दिया। जब मामले तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने सीएम शिवराज को राज्य सरकार पर जमकर निशाना साधा। कमलनाथ ने ट्वीट कर लिखा, शिवराज जी, जब आप विपक्ष में थे तो गरीबों के अंतिम संस्कार को लेकर खूब दावे करते थे और कांग्रेस को खूब झूठा कोसते थे। आज आप सत्ता में हैं, आपकी सरकार की सच्चाई जान लें। महिला के मजबूर परिजन ठेले पर ही शव ढोते हुए ले गए। इस दौरान किसी राहगीर ने वीडियो बना ली। अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है।
पैसा वैसा नहीं रहा, सब
हाँ,
मजबूरी है तब का कीन जाए। हमार बहनी नहीं आए तब।
तो नगर पालिका वाले वाहन नहीं दिए? हाँ, का कहीं?
कहीं ना छुट्टी है भाई।
हाँ,
तो वाहन न मिल पाई।
हाँ, कहाँ से लाश लेके अइला अपना?
हो। ई कोटहा से लेके।
सीधी कोटहा।
हाँ।
कहाँ लेके जाओ?
सोन।
इसी प्रकार की बड़ी खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।